प्रदेश समाचार नमस्कार मप्रतिमा सबेवन पहिले प्रमुख प्रदेश समाचार सुदूर पस्टी मेली हरुको परवग गौरा हर सुलास का साथ मनाई दे गौरा को दूस्टर दीन आज़ बिरूरा पुजा लमजुंग मा हले दुबाट तेल निकालने गरी संचालन मा आयको द्योग संकट मा परियाप्त कच्चा पदार्थको अभाव रा उज्यालो बाके अभियान अंत्रकत नेपाल गंज पुहलपूर सरकाणा मा लाइट जडान शुरू निर्मार्ट सामागरी को अभावले समस्याद अब पुरा समाचार कोरोना वारस कोबिड-19 को कहर के बीच सुद्रपस्यमेली हरुको मुख्या पर्वा गौरा को दोस्रो दिन आज नानी गौरा मनाईएको छ ब्रतालू महिला हरुली आज गिलो दिन भीजाय का बिरुडालाई नजिक का धारा तलाउमा लगेर धुनी चलन छुद्रपस्यमेली हरुली कोरोना कहर के बेश महान पर्वा गौरा मनाई रहेका छन। गौरा पर्वाको दोस्रो दिन आज नानी गौरा मनाईएको छ समा अपामार्ग लगायत का बनस्पती हरुको पर्योग गरी गौरा को प्रतिमुर्ती मनाई पानी का मुहान धारा तथा तलाउमा लगेर अगिलो दिन भीजाय का बिरुडाले गौरा को पुजा आज अगरने चलन रही आएको छब बिरुडार फलफुल सहित ब्रताल महिला हरुले सगुन फाग गायर गौरा देवी को पुजा आज अगरने गर दछन पौरानी कालमा भगवान महिस्वर को प्राप्तिका लागी गौरा देवी अर्थात पारवतिले निरहार नित्यारदना गरी प्राप्त गरेकु बिश्वास गरीं छब गौरा रा महिस्चोर को बिवाहा को समझना का रुपमा मनाईदे आयको गौरा यस परव कोरोना का कारण प्रभावित भायकुछा बिरोडा पंचमिका दिन बिरोडा ध्वायपसे याका महिला हरुले बिसेस परकार का गाथा हरुपनी सुनावने गरे काशन महिला हरुले धारण गरने बिसेस परकार को धागो गौरा देवी मा समरपन गरेर गौरा को मुख्य दिन दुर्गमा अस्तमी अर्थात अठ्यावली का दिन धारण गरने चलांछा तागा धारी पुरस हरुले जननाई धाराण गरे जस्ताई सुदर पस्यमका महिला हरुले गौरा को समयमा दोब धागो धाराण गरने करत चन आमी एती बेला अमरगडी नगर पाली का माछूं जहां कोरोना का कहरबीच गउरा परवाखको आज दोश्रो दिन बिरुडा दोहेरा मनाई देशा जुन लाई बिरुडा पंचमी बनी बन्ने गरींछा बिरुडा पंचमी का दिन यहांका महिला हरुले पर्त बसेरा बिरुडा लाई नजी कईको नाउलामा लगेरा दावने चलन रही आएको छा आफनु सस्किर्ति लाई बसाओन यहांका महिला हरुला लाई कोरोना ले पनी शेकने सकेको छेना जनता टेलिवीजिन का लागी ललीत बुहरा डडल धुरा स्रद्धा भक्ति पुर्वाग पुजापार करी परवाव मनाईएको हो इस वर्ष कुरोना वायरस को जोखिम का कारण जिल्लामा जारीकरियेको निशेधा ग्याले आफना चेली बेटी हरुलाई अग्रासन पुर्याउना नस्तकिको थारु समदाय का अगुआ हरुको भनाई लमजुंको सुन्दर बजार मा सुगंदी टेल प्रस्रोधन कलागी संचालन मल्याईएको आदी प्रस्रोधन किंद्र कचापदार्थ भावगा कारण संकट मा परिकुछ हलेदो बाठ तेल निकालने गरी स्तापणा भयको द्योग परियाप्त मात्रामा हलेदो नपाउदा संकट मा परिकुछ दुई बर्च अगाडी लमजुंको सुन्दर बजार नगर पालिकामा हलेदो को तेल निकालने उद्योग स्तापना भय हलेदो लाई बास्पिकरण बिदिबाट ताप दिए तेल उद्पादन गर्णेगरी उद्ध Bears न भायपनी पर्यापत मात्रामा हलेदो न पाउदा उद्ध future Milgram इसके कुछाुधाता हलेदो न भायपनी पर्यापता श्लिंदम ुद्ध ने न भाया न भायपनी पर्यापता जिबिको पार्जन उद्यम सिल्ता विकास लगायत का छेत्रमा काम गरदे आएको 24 नेपाल नामक गईर सरकारी सस्ता को सहयोग मा दुहजार पचतर साल मा उद्योग स्तापना भैको हो बाजो जमीन को उपयोग गरी रोजगारी रा आए आर्जन को अवसर श्रीजना गरने लच्छे सहित उद्योग को स्तापना गरी पनी कच्चा पदार्था भाब भैपसी अपेक्षित उपलाब्दी गरना न सकियेको उद्योग संचाला घर को भनाईचा करीब सत्तरी लाक रुपया लगानी रहेको उद्योग मा वाशिंग मेशिन, बोईलर मेशिन, डिस्टिलरी मेशिन, कटिंग मेशिन हरू प्रयोग गरी हलेतो बाट तेल उद्योग पदार्था उज्जियालो बाकी मनावने अभियान अंत्रगत निपाल गंज कोहलपूर सडखना मां हाई मास्ट लाइट जडान शुरू गरीएकुछ लाइट जडान का लागी शहरी विकास मंत्राले बाट चो करोड चारिस लाख 32,82 रुपईया बसीट छुटेएकुछ बाके को कोहलपूर नेपाल गंज अडखन्ड रा नेपाल गंज उपमाहा नगर पाली का लिधियेकुँ निस्ट ठाउ हरू मां हाई मास्ट लाइट जडान गंड लागी शहरी विकास मंग बिक्रम सम्भाद दूहे जार्चियां तर पूस 28 गते 4 करोड 20,21,000 मां लाइट पूर्ब मंत्री अबम सामसत मोहमत इस्तियाक राईली निपाल गंज लाइट जिली मिली पाने उजनाले सार्थकता पाई रोहेकुँ बताऊनू भायकोशा आफुले लियाएक यउजनाले अब केही महिना भित्र सार्थकता पाऊने भंदाई राईले खुसी बेक्त गाणू भायो लगडाउन का कारण निर्मान सामागरी को अभाब हुंदा आईजनाक केही महिना धिलो हुने भायकोशा उज्यालो बाके बनाउने अभियान मा तेहां का जनप्रतिनी दिहरु पानी खटी रहे कासनू बाके बाट रबिंद्र सिंग ठकुरी को रिपोर्ट प्रदेश समाचार मा अब छोट विश्रां प्रदेश समाचार मा अब छोट समाचार अब भदव चौद अगती राती बारबजी समा थप गरने निणेगरिये को प्रमुक्सिला अधिकारी बहादी पंथली जानकारी दिनु भयो जिला इस्तरी COVID-19 नियंत्रन तथा रोगठाम किंद्र को बईठकली कोरोना को रोगठाम र नियंत्रन का लागी भदव चौद अगती राती बारबजी समा लगडाउन करने निणेगरिये को प्रमुक्सिला अधिकारी पंथली जानकारी दिनु भयो लगडाउन को समय मा अत्यावसिक सेवा का सबारी साधन बाहिक अन्ये सबारी साधन लाई प्रतिबंध लगएगो सा कोरोना वारस को संक्रमण देखिये पसी आइसोलेशन सेंटर मार राखिये का बाकी का एक थुनुआ फरार भय का सन खजुरायसित क्रिश्वी तालिम केंदर मा रहे को आइसोलेशन बाठ थुनुआ भागे का हुन बाकी प्रहरी ले लागो शद कोरेक सहीत नियंत्रन मा लियरकार वही प्रक्रिया अगी बढ़ाये का थुनुआ अलाई संक्रमण देखिये पसी आइसोलेशन सेंटर मा पठाईये को थियो बाकी प्रहरी प्रमुक एसपी ओमबाहदू राना ले आइसोलेशन मा पठाईये का थुनुआ भागे को रहा है au थुनुआ भागेपची स्पी रानाले आइसोलेशन को ड्यूटी मा रहेका पांच प्रहरी लाई जिला प्रहरी कार्याले हाजिर गराउनु भाएको छाँ आधुनिक प्रविदिको प्रयोगरते वीडियो कंफरेंस मारफद भोजपूर साइथ एगहर जिला का सरकारी वकील कार्याले का नवनिर्मीत भवन उद्घाटन गरिये को स्वा माने दी वक्ता ग्निप्रसाद खरेले भोजपूर, पोखरा, धनुशा, बर्दिया, सल्यान, हुल्मा, दार्चुला लगाय ठाउंका एगहर नवनिर्मीत भवन को घाटन गरनु भाएको हो प्रविदी को माधियें बाटा, काखन बाटा, एक साथ देश का बिविन जिल्लामा रहेका, कार्याले हरुको घाटन गरता समय संगई, राज्य को लाखों बजेट समेत जो किये को स्वा मानेदी बक्ता, खरेले आफन कार्यकाल को अड़ाई वर्षामा बाउन वटा भवन बने को जानकरी समेत दीनो भायो बोजबुर मा एक रोपनी श्वित्रफल भीत्र तीन करोर चोंतीस लाख लागत मा भवन निर्माण भाय को हो पुरानो भवन मा चुटे को ठाको बेवस्ता नहोदा कतिपे गोपनी ये तालाई ध्यानमा रागताई बयानलीने क्रम मा समस्या होने गरेको थियो नया भवन बनेपजित त्यो अवस्ता को अंत्य भाय को कार्यालेले जनाएको छा अन्तियवा प्रमुग प्रदीस्तमा चार। सुदुर्पशी मेली हरुको पर्वग गौरा हर्सोलास का साथ मनाई दे। गौरा को दोस्रोदी नाज बीरोडा पुजा। लमजुग मां हलेदु बाट तेल निकालने गरी संचालन मां आयको द्योग संकट मां पर्याप्त कच्चाप पदार्थको अभाव। रा उज्यालोबा के अभियान अंतरगत नेपाल गंज कोहलपूर सड़कर्णाबा लाइट जडांच शुरू निर्मार सामगली को अभावले समस्या। प्रदेश समाचार अही लेलाई एतिने जनता द्वरा जनता का लागी प्रसारीत जनता टेलेविजन का कारिक्रम हरू तपाईं यूट्यूब ट्विटर फेस्बुक राहम्रों वेबसाइट जनतासमाचार डॉटकम मां पनी पर्ण रहेर्ना सक्न हुने छा। सुचनामा तपाईं को सहभागीता समयमा समाचार हम्रों प्रति बतता नमस्कार।